पढ़ेगा मजबूरन मुझे मैं कर चुका हूँ सार उस पर बुद्वार को डिबेट कर चुका हूँ आपके डिप्टी सीम साहब की तस्वीरे भी मैंने दिखाई थी आप अपनी पार्टी के परवक्ताओं से पूछेगा कितनी अच्छी तस्वीरे आए कि मुस्पराते हुए सर मैंने जिर्बाद से ये पूछा कि आपके तमाम स्टार पर चाराख सर आपके तमाम स्टार पर चाराख वहां पहुंचे आज एक नहीं दिखाई दिया एक नहीं दिखाई दिया चलिए खेर आप बताईए सहाब सुप्रीम कोट ने लिस्ट मांगी है कहां से लाएंगे साथ विधायकों की लिस्ट बताईए जवाब है देखें तिलग जी करनाटक के अंदर जो चुनाव हुआ है उस चुनाव में भारती जनता पार्टी सबसे बड़े दल के रूप में निकल के आई है भारती जनता पार्टी को एक सो चार विधायकों का बहुमत मिला है पांग्रेस पार्टी अधाक्तर पर सिमट गई जेडिया जो उनसे चुनाव लड़ रही थी पार्टी तीनों पार्टी या चुनाव लड़ रही थी वो 28 पसिमट गई आप कांग्रेस के आउसर बात को देखिए कि जो दल 104 सीट पनाई उसको राजपान निमंत्रण देते है तो ये 12 बज़े रात को चीफ जस्टिस का दरवाजा खुल खरुवाते है साथे साथ की बहुत बड़ा तूफान आ गया है और अपने 78 सीट पाके 70 सीट वाले को समर्तन देके ये काते की अब हम दोनों लोग मिलके भारती जन्ता पार्टी को रोकेगे कहीं न कहीं दोहरा चरित्र और एक तरह से आउसर बादिता का पढ़ा है और जहां तक सब्धार का सवाल है जल्दी से बता दीजे ना सर मुझे मेरी कन्फ्यूजन दूर कर दीजे मैं बड़ा कन्फ्यूज हो रहा हूं ना ना समझाईए सर मुझे समझाईए दो सीट वाले को तरकार बनाने का नुवता मिलना चाहिए या फिर 21 सीट वाले को समझाईए सर मैंने आप से पूछा आप सवाल का जवाब इन दे रहे दो सीट या एकी सीट वाले को वो समझाईए दान के बारे में आप से ज़्यादा बिठाए सर वो आप से ज़्यादा जानते है प्रोफेसर साब इसलिए उनको नमिनस्ट किया हमने मैं तो आप से सीधा ये पूछा ना दो या एकीस प्रोफेसर साब है ना आपके साथ में वो बताएंगे समझाईए दान के बारे में आपको आप ये तै नहीं कर सकते कि को समझाईदान के बारे में ज़्यादा जानता कौन कम जानता है हाँ इतना जरूर है कि जो समझाईदानी बारे माननेता हैं जो समझाईदान की परी दिया उसके रहता आपको बुलाने ने याचका दैर की है जाकर उनके सामने खड़े हो जाईए और यही दलीले दीजिए जो यहाँ पे दे रहें आप ठीक है सर ठीक है एक सेकेंड आप ऐसे तिलक जी तिलक जी आएसी बहस आपको नहीं करनी चाहिए जो मर्यादित नहों सर मैं तो आप से पूछ रहा हूं सवाल पूछ रहा हूं सर डॉक्टर साप आप सवाल का जवाब दे दीने सर सीज़ सीदा मैं हाल ताजा मैं आजाओं उत्राखन में क्या हुआ था उत्राखन में क्या हुआ था बताईए सर सर मैं वही आ रहा हूं ना एक सेकंड और भी मैं माने तारिक साप बहुत देर से आप हाथ उठाए हुएं पीड़ा हो रही है सर और क्यों हो रही है कि पीड़ा इसलिए हो रही है भाई कि सम्विधान को कुचल कर इन्होंने उसको निस्त नाबूत करने की पूरी कोशिश किये जो अभी कंप्लीट नहीं हो पाएगी वह उनके लिए आकाशवारी है वह भगवान की आकाशवारी है वह मोदी जी इनसान नहीं उनके लिए तारिक साहब विश्वास किस पर है आप लोगों को यह बताईए ना हंडेट परसेंट हम बनाएंगे 96 में अटल बिहारी बाजपई जी ने जबरदस्ती शंकर द्याल शर्मा जी को धंकी देकर सरकार बनवाई थी अपनी 13 दिन के प्रदान मंतरी थे वो वही हाल यहां होगा उन्नीसों पचानवे का जिर्क ने करते पाए थे भाई वही को कह रहा हूं ने सो च्छानवे में जब अटल रहे जब सपा बस्पा ने सारे बीस्पी के विधायकों के नाम की लिस्ट भेजी थी और माया वतीदी ने क्या कहा था कि मारपीट की कोशिश की गई और इसके बाद क्या हुआ था वह भी जिकर करिए इए बात समझे वहां पर मुझारी ती में हम अल्जी सरकार में पैठे थे गई थे आपनी अपनी बात करी गरें तो कर दो कर संवेदान के वह बंदू कर नहीं तो बियार में बुलाया गया आप इंका जवाब नीокой होग में क्या किया थी ठीक, ठीक, मैं उसी पर आऊँगा, प्रोफेसर साब है, मैं जल्दी से साइफ खान के पास जा रहा हूँ, सर 1998 का जिक्र भी करिये न, बताईए कि बीटेपी की समर्थन पत्र दिया था, उसके बाद पलट गई थी मायवती थी, है ना सर, एक सेकंड, एक सेकंड, डॉक्टर स दर्ख्वास करने के लिए, उन्हीं के पास गए थे जिनके ओपर आप लोगों ने आरोप तरह तरह के लगाए, बिल्कुल, है सर, बिल्कुल गए थे, और वहाँ पर भी आप लोगों को जटका लगा, किस पर विश्वास है आपको, देखिए, बहुत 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 शुक इसलिए हम लोग ने जो है कोशिशे की थी, कि जो है हम राज्य सबा में जो है उनके खिलाफ पर्टीशन और सभी कर सकें, मगर गला घोटने की रिवाज जो है वो शुरू हो चुका है, खेर बारहल, मैं अभी दूद कर दूद और पानी का पानी कर देता हूं तेलक चावल कि यदूरपा जी को गवर्नर साब ने बुलाया और उनको कहा कि आप शपत पत्र वो कर लीजे, उससे पहले ही भारती जनता पार्टी के ऑफिशल टूइटर अकाउंट से टूइट हो जाती है कि गवर्नर साब ने जो है उनको वो कर दिया है और सुबा जो है वो स्टेटमेंट क्या आता है स्टेटमेंट आप देखें टूइट क्या की जाती है कि गवर्नर साब ने इनको बोल दिया है मतलब आपने उनके एलान करने से पहले ही तूइट आ जाती है भारती जनता पार्टी के ऑफिशल टूइटर अकांट से उसके बाद जब ऑब्जेक् कोजे बुलाया था एक सूचि जमा की होगी आपने गवर्नर साब के पास प्रवीजन क्याल क्वाइन को बुलाते हैं और सिंगल लाजर पार्टी जो है सूचि जमा करती है गवर्नर साब बार जो मीनिमम उनके जो बहुमत जो आप प्रूफ कर सकें तो आपकी 104 वाली सूच सूची में 105 वा जब नाम नहीं था तब गवर्नर साब ने आपको एइलान करने के लिए सूची बिल्कुल सूप्रीम कोर्ट ने मांगी है मैं यह पूछ रहा हूँ मैं गवर्नर साब की उपर हूँ आपी सूप्रीम कोर्ट में तो जब वो अन फ्लोर सदन में अपनी ताकत प जिम्मधारिक पोस्ट के उपर हैं गवर्नर हैं वो इस वापर चलिए आप यह बोलते हैं आप सिंगल लाजस पार्टी हैं करनाटिका में चलिए बिल्कुल हैं गोवा में जल्दी प्लीज आरजएडी मैं बिहार में आरजएडी का पूल बोगप आप है जो है जो है बिहा गवर्नर हाउस का जो स्तमाल है वो वैसर करनाटिक में हुआ जोड़ने को मिलना है पिर में ब्रेक लेना है प्रोफेसर साब सर यह हमारे लोग तंत्र की खूपसूर्ती है या फिर खत्रे की घंटी हम इसे मानें जो कुछ करनाटक में चल रहा है सर दीए दो तीन चीज़े मैं मैं चाहता हूं करनाटका की जनता का धन्यमाद इस बारे में इसलिए देना चाहता हूं क्योंकि इसी बहाने constitutional propriety, public morality और political fairness पर एक बहत शुरू हो गई है अभी जैसा कि पहले के परवक्ता ने कहा कि ऐसा एक समिधान में एक provision है कि single largest party को बुलाया जाएगा समिधान में इस परकार कि कोई भी विवस्ता नहीं है कि single largest party को बुलाया जाए या coalition party को बुलाया जाए इस परकार कि कोई विवस्ता नहीं है यहाँ पर 3-4 issue है जो मैं समझता हूँ इस पर बात होनी चाहिए जो constitutional है और political morality से भी related है पहला तो यह है कि हमको यह देखा जाना चाहिए कि constitution में provision क्या है जैसा कि मैंने अभी कहा कि constitution में इस तरह कोई provision नहीं है कि single largest party को बुलाया जाए या constitutional या क्या कहते हैं कि आपकी जो coalition parties है उनको बुलाया जाए ठीक है यह पूरी तरह से विवेका अधिकार है राज़पाल का लेकिन राज़पाल का जो विवेका अधिकार है यह absolute नहीं है इस बात को भी समझना चाहिए कि राज़पाल का जो विवेका अधिकार है वो absolute नहीं है और जो राज़पाल का रोल है उस पर भी बात की जानी चाहिए एक बात दो important कहना चाहता हूँ तिलग जी वो यह है कि ऐसी condition में जो सरकारिया commission की जो report है उस report को कम से कम ध्यान में रखना चाहिए वो report यह कह रही है कि वही सबसे पहले तो आख जो alliance है पहले हुआ है election की उसको बुलाया जाए अगर वो नहीं है तो single largest party को बुलाया जाए ठीक है जो independent MLS के support से क्या कहते हैं कि सरकार मतना लेंगे और तीसरा यह है कि post electoral coalition को बुलाया जाएगा चुकि पहले दो case यहाँ पर मौजूद नहीं है इसलिए जो तीसरा वला case है कि post electoral coalition को बुलाया जाना चाहिए यह ज़्यादा सुसंगत बात है यह ज़्यादा सही है constitutionally चुकि constitution में कोई express provision नहीं है तो मैं यह कहना चाहता हूँ कि अगर coalition parties के पास number है और एक बहुत और तिलग इस बात को भी ध्यान में देना चाहिए चुकि यह public perception से जुड़ा हुआ सवाल है हम यह बात कहरें कि भाश्वा के पास 104 seat है तो यह कैसे बहुमत को प्राप्ट करेंगे यह सब लोग समझ रहें कि कैसे प्राप्ट करेंगे तो हम मैं यह कहना चाहरा हूँ कि कहीं न कहीं ultimate principle क्या है सोली सुराब जी क्या कह रहा हूँ कुछ यही तो कहना है कि ultimate principle यह है कि होर्स trading जो है वो democracy में नहीं होना चाहिए यह electoral purpose को defeat कर देता है पूरी election के process को defeat कर देता है नहीं बिलकुल यह तो यह तो यह तो यह तो कम से कम vote share को भी ध्यान में रखा जाए सबसे आदा vote share इस समय कॉंग्रेस का है और उसके बाद भाजपा का है और जेडियेस का है तो यह करीब साथ परसेंट के आफ पास पहुंचता है जा इस इस्यति में जब कोई टूल की ambiguity है रूल इस बिल्कुल किलियर नहीं है तो क्या vote share को ध्यान में नहीं रखा जाएगा वोट share को भी ध्यान में रखा जाना चाहिए और इस समय मैं समस्ता हूँ कि इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए चुकि constitutionally मैं समस्ता हूँ की coalition जो government है वो ज़्यादा effective रहेगी ज़्यादा constitutionally valid होगी ठीक प्रोफेजर साब आपने बहुत मैत्पूर बाते बताई हैं एक छोड़ादा मुझे यहां पर ब्रेक लेना है आप सभी कारेक्रम में आप शामिल हो चुकी हैं ब्रेक के उस पार एक दूसरे से आप अपनी बात को रख भी सकते हैं लेकिन सयम के साथ एक छोड़ादा ब्रेक ले रहे हैं जल्द हाजी रहे हैं जा मुद्द की बात में आज बात हो रही है करनाटक के सियासी नाटक की अपने महमानों की और हम रुक करें लेकिन उससे पहले एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं जहां पर आप समझे कि आखिरकार जोड़ादा कैसे सेफ जोन में आ सकते हैं इसके लिए चल सकता है ऑपरेशन लोटेस पार्ट टू क्या है ये देखिए ज़रा क्या युद्रप्पा की शपत के साथ करनाटक का सियासी नाटक खत्म हो गया तो इसका जवाब है हर्गिज नहीं क्योंकि अब यहां से युद्रप्पा को अपनी सरकार बचाने के लिए आकड़ों की जरूरत पड़ेगी मगर सवाल ये कि बीजेपी के पास प्लैन बचता क्या है करनाटक विधानसवा चुनाव में 104 सीटों पर जीत दर्च कर बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर उभरी है लेकिन इसके बावजूर बीजेपी बहुमत से आठ विधायक दूर है वहीं कॉंग्रेस और जेडियेस के आकड़ों को मिला दे तो कड़बंधन के हिसाब से 116 के आकड़े पर वो पहुँच जाती है राज्येपाल ने ये दुरप्पा को विधानसवा में बहुमत साबित करने के लिए 15 दिन का समय दिया है और इसी 15 दिनों के बीच बीजेपी को पहुमत का आकड़ा जुटाना है 2008 का वो ऑप्रेशन जिसे ऑप्रेशन लोटस के नाम से भी जाना जाता है तब भी यही स्थिती थी जब बीजेपी को सरकार वनानी पिछडी बार के मुकाबले इस बार 6 विधायक कम हैं तब उस वक्त 2008 में 110 विधायक थे मगर इस बार 6 विधायक कम यानी की 104 का आकड़ा अब जरूरत है कि 14 विधायक प्लोटस की वोटिंग के वग गैर हाजिर रहें तब ही बीजेपी 104 विधायकों के साथ पहुमत तक पहुँच सकती है वहीं दिल्चस्प किस्सा तो ये भी है कि 2006 में अपने पिता एश्टी डेव गोड़ा के खिलाप जाकर कुमार स्वामी ने बीजेपी के साथ मिलकर सरकार बनाई थी मगर उस वक्त वक्त कुछ और था आज वक्त कुछ और है दिल्चस्प बात ये है युदरप्पा 2007 में महसाथ दिनों के लिए सीम बने थे उसके बाद 2008 में 49 महीने के लिए सीम रहे तीसरा टर्म गुरुवार से अब शुरू हो चुका है लेकिन जो दुरप्पा फिल्हाल इस सस्पेंस में होंगे कि सरकार कितने दिन तक चलेगी कुछ दिन या 2023 तक प्यूर रिपोर्ट इंडिया वाइज यहां सरकार कितने दिन कुछ दिन या 2023 तक आपको बतादे की मुद्देखी बात में हमारसाइफञ क्या साहब एक Playing छुड़े हुआ हूं है मैत्पूर बाते उन्हों ने प्रेक से पहले हमें और सामने रखी मैं प्रोफेसर साब आपके पास आऊंगा क्योंकि कई तक्नीकी नजरिये से ठीजे हम समदना चाहेंगे आपसे और दर्शक भी लेकिं डॉक्टर साब सबसे पहले आप ही के पास आ रहा हूं एक बार फिर से एक बास समझाएए सर विपक्ष कहा रहा है आपकी बार सरकार डॉक्टर साब आवाज नहीं आ रही होगी चलिए सर दुबारा कनेक्ट करेंगा आगई आगई ना सर विपक्ष कह रहा है कि अपकी बार सूटकेश की सरकार मारी में अपकी चनता चोड़ो आप अपने बारे में विचार करो बात सुनों आप आपके बात रखिया आपके बात रिखान के लिए एक मिनट यह कुछाए है। सफकान एक सेकंड और अपनी बात रखिया। आपके एंपी खुद बोलते हो एक मिनट और अपनी बात रखिया। मैं पूछना चाहता हूँ साहिब साथ से कि आपने अभी हमारे मिराज भाई ने कहा कि तीन प्रकार की परिस्थितियों में सरकार को निमंतर प्रादमिक्ता पर दिया जाता है किसी दल को बहुमत है तो उसको बुलाते हैं चुनाओं से पाले कोई घडवंदन बहुमत में है तो उसको बुलाते हैं सिंगल लार्जस पार्टी अगर वो सरकार बनाने के लिए आती है तो उसको बुलाते हैं नहीं आती है तो चुनाओं के बाद की परिष्टितियों में जो प्रेसन होता है उसमें बुलते हैं अगर राजपाल ने अपने विवेग से भीजेपी एक सो चार सीथ पाके सब्चे बड़ा दल के रूप में करणाटक के अंदर आई है अगर उन्हें सपद गराड के लिए बुलाया हमने सपद लिया हम वहमत सिद्ध करेंगे नई सिद्ध होगा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है हाँ एक सब्सक्राइब मैं अरह सेकंड सर एक सेकंड मेरा सवाल सीधा है चरिया आपने का राजेपाल का भी वेगतर राजेपाल ने मुखा दे दिया ठीक है सर मैं आद तक भी आपकी बात को मानगे लेकिन आप मुझे ये समझाईए कि 104 के बाद आपके पास आकड़ा सिद करना है ठीक सर कॉंग्रेस और जे सर आप सीधा पताईए ना किसे तोड़ेंगे आप सीधा गहां से लाइंगे आप या मंतर आत्मा की आवाज देंगे इतने देर से आप बोल नहीं है प्रकार्ट साफ एक सेकिंड एक सब्सक्राइब करना है एक सेकिंड डॉक्टर साफ अंतरात्मा की आवास दिदिए गाफ साधन में एक सेकिंड तारीक साफ आपने हाथ उडाय जल्दी से पिर आपके पास आ रहा हूं किर लिए ज़िए साफ्टों में कि होस देंग को करनी है इनकी हिम्मट इसलिए बढ़ रही है क्योंकि डिमार्टाइजेशन करके पुपलिक में डाका डालके इन्होंने जो काम किया है वर वोर्ट नहीं किया तो इनकी हिम्मत उससे बढ़ गई दूसरा डॉट साम नहीं गलत टाइम का दिया है इनकी तेरा दिन की सरकार एक वोट सँनी किरी थी मैजॉर्टी में नहीं थी और तेरा दिन की सरकार विदावट मैजॉर्टी जबर्दस्ती बनाई गई थी ये जो पाकी बनाई गई जब आपको नहीं मालूम है तारिक साथ तारिक साथ आपकार ते ग्यादा है आप बात ख़दब कर देदर इदर सुने एक सेकेंड डॉक्तर साब एक सेकेंड लेने के बाद गताउस के अंदर हत्या तक करने की बाद लोग रहे थे प्कार आपने कॉष करा रहें तो को आपने करेंगे धम्हें सा अंप साहिंग पर से देख लिया जैसे गेशन कांगरिज करनातिका में जो यह बोलते हैं कि सिंगल लाजस पार्टी है उसको इन्वाइट करना चाहिए जैसे हमारे प्रोविशनल एक्सपर्ट यहां पर बैठे वें उन्होंने बहुत अच्छी बात की अब इस वक्त के यह जो है गवर्नर की उपर डिपेंड करता है कि वह सिंगल ला मौका मिला जाता है मैं बहुत इंपॉर्टन पॉइंट यहां पर रेस करना चाहता हूं जो मैं चाहता हूं कि जनता भी इसके उपर बहुत बारीकी से ध्यान दे पहला पॉइंट जो है अब जैन देवरानी जठानी ने चाहता है एक सेके एक सेकड़ का सीड़ नहीं चर रहा आप दोनों अपनी पर्टी को डिस्वेंट कर रहे है आपर और मैं चाहूंगा कि कम से कम उधारण बनकर सामने रखे जनता के ऐसा नाओ कि जनता भी कहा है कि वही हमारे कैसे नेता है प्लीज प्लीज सेफ अपनी बात रखिए एक सो चार की सूची के सबसे मुक्य सहयोगी बोर रहे हैं एक सेकंड तारिक साब ने सपा के दोस्ते चाहूंगा कि कुछ मजे अंट्रॉप्टिट कुछ मौका दिया जाए मैं अपनी बात कम्प्लीट कर लूँ एक सो चार की सूची की बात हो रही है जो कल जमा होगी सुप्रीम कोट में और सुप्रीम कोट उसे जब तक आउट नहीं करेगा जब तक फ्लोर टेस्ट नहीं हो जाएगा ये प्रोविजन कहता है आप ये कंफर्म कर सकते हैं कि जब तक फ्लोर टेस्ट नहीं हो जाएगा flow test की मौका जो दिया जा रहा है आज आज यानि गवर्णर साब ने जो मौका दिया है 15 दिन का भारतिय जन्ता पार्टी को साफ साफ है और जिसका सबूत कि आप खरीद फरोग करें 100-100 करोड रुपए जेडियेस और कॉंग्रेस के विधायकों को आफर दिया जा रहा है कि आप यहां पे हमारी पार्टी जोइन्ट कर लिए उत्रा खंड में 100 करोड का मतला 800 करोड रुपए उत्रा खंड में मौका मिला था आपकी सरकार को हाली पैसा है जो टैक्सों में हमारी जंता का स्थमाल होता है कोट गए है आप कोट गए हैं आप कोट पे भरोसा है बिल्कुल है ना सर उत्रा खंड में आपको मौका मिला था मगर मैं इक चीद मैं हम तो जा रहे हैं कोट नहीं जाएंगे तो क्या करें आप मुझे निपूर में होते वे भी आरजेदी बिहार में होते वे और करनातिका में आप यह देखिए बहुमत हम दोनों को होते हैं भी सरकार बनानी की प्रमिशन जो है गवर्ण नहीं देते हैं तो यह सा कॉंस्टिूशन नहीं है एक सेकंड मैं आ रहा हूं मिश्ण यह आप ही के प कि भारती जनता पार्टी के ऊपर जो आरोप लग रहे हैं वह उनसे पूछना चाहता हूँ कि 2009 में अंसराज भारतवाच जी ने करनाटक में क्या किया था 2005 में सिप्ते रजी जी ने जानखंड में सिवु सोरें को सपत दिलाके वो सरकार नहीं बन पाई बात में बीजेपी की सरकार बनी में 28 में महाराज के अंदर भी पेगेटें शुपमया क्या किया था 1996 में गुजरात में कुष्णपाल सिंधी राज़पाल थे गुजरात के उन्होंने क्या किया था अब मैं इसे पूछना चाहता हूँ कि सबसे बड़े दल को निमंतर देना क्या अपराद है क्या नहीं नहीं है हो गया? इस पर तूफान क्यू मचरा हो गया? अपन नहीं सिद्ध कर पाएंगे हम सरकात से लेकिस पूछना चाहता हूँ जिनों ने इतना बड़ा पाप किया देश के अंदर संभिलार की सिद्ध किया और जिनों ने देश के अंदर राजनेतिक मर्यदाओं को तोड़ा वो आज हमको नेतिक्ता की बात सिखा रहे हैं एक बार उनको अपने बारे में विचार करना चाहिए हो घाप ऑर कुछ बोलना चाना रहे हैं इक सक सब्सक्राइब . सब्सक्राइब गृष एक सब्सक्राइब एक सेकें । पोगया ऐसा क्यों मैहीं हो सुन लिए ऐसा क्यों मैसूस हो रहा है पूरी डिबेट के अंदर कि अब बीजेपी ने बैठे बिठाय करनाटा का जो मुद्दा थाली में परोस्का कॉंग्रेस को दे दिया है ऐसा क्यों मैसूस हो रहा है नहीं तिलक जी देखें यहां पर सोचने वाली बात यह है 2014 में और और उसके बाद जो इलेक्शन हुए है बीजेपी का उद्धोस वाक क्या जो मूल मंत्र था वो नेतिकता ही था और इनों ने देखें आपका पहला प्रस्न जो आपने पूछा वही आपके सारे प्रस्नों का जवाब है किसी ने हाथ नहीं उठाया सबने पत्थर मारे हैं तो इनका जो मुद्दा था जो सारी चीजे थी यह जो सत्ता में आये थे कि भाई हम बड़े नहतिक हैं इन केंप्रीजन आफ अदर यहां पर देखने वाली बात यह कि दो चार साल में नहतिकता क्या है वो दिख गई है मैं इसको स्टीट पोलिटिकल स्टीट स्मार्ट जरूर बोल सकता हूं बाई हुक और बाई कुरुक आप गवर्मेंट बनाईए लेकिन क्वेस्टन जहां में तिकता का होता है वहां एक बार नहीं तीन बार चार बार पांच बार सारी पार्टियों ने पहले भी इससे भी गये गुजरे काम किये हैं सत्ता को पाने के लिए और देखें ये एक लोलुपता है लोलुपता होने का मतलब जैसे रास्त एकडम अंदे हो गये अपने पुत्र मोह में वैसे ही मुझे ये लगता है कि बीजेपी भी सत्ता के मोह में इतनी अंदी हो गई है एक क्वेस्टन में पूछना चाहूंगा सारे राज्यों में आप की सरकार है सेंटर में आपकी सरकार है करनाटक के लिए आप क्यूं नहीं त्याग कर सकते हैं आप ही बोल दो कि बाई चलो आप पहले सरकार चड़ा करके देख लीजे तो यह दिखाता है कि सत्ता के लिए कितनी लोलुपता है और तीनों दलों की है मैं कॉंग्रेस और भी चाने के लिए यह सारी बताती है जो में जिलिक के सामने आप इसको लोकतंत्र बोलेंगे मैं बोलूंगा यह सत्ता का लूत तंत्र में पर हैं कुछ बातर हमारे जाएंगे अब S.E.C.T.E. में सर मेरा सवाज सुन लीजी S.E.C.T.E. में विकल्प क्या बचता है जो दुरपा के पास किस तरह से वो फ्लोर टेस पास कर सकते हैं और कॉंग्रेस के पास क्या विकल्प बचता है पहले जो दुरपा का जिखर कर ले सर एक सेकिंड सर मेरी दर्खवास्ता पहार से आवास बढ़ा दीजिए बोलिये सर मैं यह कह रहा हूँ कि हॉर स्टेटिंग जो है हॉर स्टेटिंग वो कहीं से नहीं होनी चाहिए तिलक जी आपका ध्यान सर आपका ध्यान चंदरकांथ का लेकर जी के के तरफ ले जाना चाहता हूँ जिसमें कॉंग्रेस के पेटिशन को रिजेक्ट कर दिया गया था और उसमें क्या कहा गया था कि सबसें इम्मॉर्टन बात यह है कि भाई फ्लोर टेस्ट अगर करवाया जाए तो और जल्दी जल्दी करवाया जाए तो इसमें समस्चा क्या है इतमें दो बाते कही गए जिया थी पहला तो यह है कि अगर कि सी वी पॉलिटन पार्टी की मेज़ारटी नहीं है तो यह ग्वावर्णंट के डुटी तो यह देखे कि पात तो गाँर्ण की नमबर किस के पास है वो ये जो कॉलीटन के लोग है नंबर उनके पास है और दूसरी बात ये है कि अगर कोई नहीं आ रहा है जिनके पास नंबर है उस केस में सिर्फ सींगर लार्जagan पार्टी को बुलाई जा सकता है यह आपका कावलेकर केस है उसमें ये बात कही गई थी दूसरी बात जैसा कि अभी डॉट सर ने कहा जो मैंने सरकारिय कमिशन की बात किया था उसको आके बढ़ाते हुए सर ने कहा जैसा कि मैंने कहा था कि पहले तो अलाइंस जो एलेक्शन से पहले फार्म हो उसको बुलाया जाए यहाँ पर वो इसकी नहीं है फिर मैंने कहा कि जो यही सरकारे के मुश्य की बात कर रहा हूं मैं कि order of preference जो इसमें दी गया था उसकी बारे में बात कर रहा हूं कि single largest party with the support of independent वो भी condition यहां पर नहीं है कोई independent candidate नहीं है अगर हो तो वो उसको support करके भी इनका number 112 यह जो भी clear cut majority है वो नहीं हो पायती है तो इस condition में पहले की दो condition हो जाती है तो तीसरा जो option बचता है वो post electoral coalition का ही बचता है और इस condition में इस बात को ध्यान में बिल्कुल रखना चाहिए और सरकारिया एब माद और मैं कहना जाता हूं कि सरकारिया कमिशन की जो रिपोर्ट थी 1983 की रिपोर्ट उसको अफ़र्म किया सुप्रीम कोड की constitutional में दो हजात माच में रामेशमर प्रसाद वर्सेश यूनियन ऑफ इंडिया चुकि कोई constitution में इस प्रकार का प्रमिशन नहीं है यह कहीं लिखा नहीं हुआ है कि पहले चिंगलाजिस पार्टी को बुलाया जाएगा पहले भी कह चुका हूँ कि हॉर्से बात को रिपीट कर रहा हूँ हॉर्स टेडिंग शुड नॉट बी परमिसबल इन इनी काइंड लोग इलेक्टोरल प्रोसेस इस केस में भी कोई और चारह नहीं है कोई इनिपेड़न्ट कांडिटेट नहीं है तो मैं यह कह रहा हूँ बिलकुल उनके पास बिकलप है जो कि मैंने जो अभी प्रेजेंट रॉट है जो प्रेजिडेंट है कि भाई जो परसेंटेज है वोटिंग परसेंटेज वो इनके फिवर में है तो इस बास को भी दियान पर आपकी बास समझ गया वीज़ी सेकंड दूंगा सब को लेकिन पुछ बयान सुना दू पहले तीन बयान आ रहा हूं तारिक साथ आप ही के पास शुरुआत करूँगा एक सेकंड आ रहा हूं सर तीन बयान सुना रहा हूं जल्दी से आपके पास आ रहा हूं यह तीन बयान सुनिये और फाइनल कमेंट सभी से 20 बी सेकंड यह सुनिये तरह तीन बयान तो stable government कौन दे सकता है, 104 दे सकता है, 116 दे सकता है, तो यहाँ पर governor सापको सोचना चाहिए था कि जो चुनावपूर गडवन्दन मना है, वो ज़्यादा stable government दे सकता है, तो हम समझते हैं कि उसको बुलाना चाहिए। जब इस तरह काचरल करते हैं, तो देश की जनता माफ नहीं कर सकते हैं, आज निश्य तोर पर सम्मिधान की हत्या हो गई है, लोकतंतर की हत्या हो गई है। तो फिर एक और त्याग करके 2019 की और ध्यान दे तो ज्यादा बहतर होगा, ताकि एक और त्याग के लिए उधारन मिल जाए, गडबंदन भी मस्बूत होगा इससे। अब वहाँ पर विधायक लोग अपना काम करेंगा, दूसरा ये नैतिकता की बात करते हैं, तो जब हम बात कहरें उसको बहुत गंभीरता से लिजेगा, जब PDP हम लोगों के साथ आती थी, तो उसको आतंगवादी पार्टी ये बोलते थे, आज PDP इनके साथ है, तो से लाइंस आपका तूट गया था, फिर बात में आपने क्यों सरकार बनाई, और आपने PDP के साथ मिलके क्यों अभी सरकार बनाई, इलेक्शन के बात, ये आप अपने गिरेबाद में भी जाक कर देगे, दूसरा एक में सर, यू मजबूर हूँ, यू मजबूर वो काई Ultra ॐपा के प्यार में रख दिया हत्यार, दिल्ली वाले यार ने, इसमय ये पोजिशन है इनकी chi, सर, सर, फिर चर्चा कर लेंगे Seas fire पे, हो गया हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, हो गया, सैफ कान आपको लगता कि एक और उधारण अगर पेश कर दिया जाए तो 2019 में बीजेपी के सामने मजबूरी हो जाएगी दिक्कत खड़ी हो सकती है देखे बीजेपी के सामने मजबूरी खड़ी होनी तो शुआ होई गई जल्दी से बहुत मुझकल से मिल पार हुए जादा तर तो ऐसी स्टेट हैं इनकी जहां पर वह बात आज आज जो हो रही है में जो है वो ये है कि Constitution का अभी जो एक्सपर्ट हैं उन्होंने बताया है कि Constitution का जो है गला घोटा जा रहा है और यह example दिया है कि खरीज फरोग होगी और यह example है जो विधायकार है जेडियेस के यह example है Congress के जो कहने है 100 क्रोल जो है offer की जारा है चाला जी मैं आपको बता दूँ गुजरात इलेक्शन के बाद मैंने एक टीवी पर स्टेट्मेंट दिया था लो मोर क्लीन स्वीप और बीजेपी उसके बाद से बीजेपी क्लीन स्वीप नहीं कर पाई अलपमत में मतलब पूरा बहुमत नहीं ले पा रही रही बात आपका एक क्वेश्चन बड़ा जन्यून था कि सारी पार्टियों के पास option क्या है देखिए फ्लोर टेस्ट तो होना ही होना है इसमें Congress और जेडियस के पास यह है कि अगर आप अपने एक-एक बिधायक को फे इसको नहीं बोलेगी एक्सेट नहीं करेगी वह बोलेगी कि लोग खुद मूटिवेट होकर क्या है ठीक है ठीक है एक फाइनल कमेंट आपका डॉक्टर साब सीबी आई दिलाएगी पहुमत सब्सक्राइब नहीं बताएंगे डॉक्टर साब नहीं बताएंगे डॉक्टर साब पिछी सब्सक्राइब नहीं बताएंगे डॉक्टर साब प्रॉक्टर साब प्लीज प्रोफेसर साब बात रखना चारेए प्लीज बीस सेकंड जल्दी से प्रॉक्टर साब हो गया डॉक्टर साब हो गया सर सुन लिजीए वो किसी रादे ते कखिल के नहीं है डॉक्टर साब प्लीज प्लीज प्रॉक्तारिस आपनी बात रखिए अपनी बात रिकिये जल्दी से तारेक साथ प्लीज तारेक साथ पलीज प्लीज थारीक साथ प्लीज प्लीज प्रोफेश ऑफ जल्दी से आप नहीं बारेंगे तारिक साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका बहुत अच्छे उधार अड़ेते हैं बैठके आप लोग प्रोफेसर साहब सौरी माफी जाओंगा वक्त खत्म हो गया डॉक्टर साहब सरकार बनाईए लोग तंदर बचाईए बहुत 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 हमने यही कहे थी पत्थर वही मारेगा जिसने कभी अपराद ना किया मुद्धा की बात मेरे साथ इतने कल फिराज में कुछ ऐसे मुद्धों के साथ मुझी जिविया नमस्कार जैन जबारत